तो यह स्टार्ट करते हैं यह हमारा part 47 है जिसमें आज हम देखेंगे बूल डेटा टाइप इन से प्रस्ट तो से प्रस्ट में उस टाइम में एक नया पीचर लॉंच कराता है 1939 सेस प्रस्ट इन परस्ट वचि देखेंगे आगे शीमाभ याज फिल्डी करते हैं आपने अट्रीक्स तो बेसिकली अगर हम बात करें तो यह हमें से 0 और 1 की फूम में होता है या तो 0 होगा या 1 होगा बूल डेटाटाइप का नाम एंड जैसे ब1 वैरियबल ले लेते हैं अगर यह true-false, true का मतलब 1 और false का मतलब 0 आप electronics से मेरे साफ से काफी बात की फूम गे electronics में आपने पढ़ा होगा बूलियन एलजेब्रा या true-false, 0-1 की फॉम जैसे true ठीक है अगर हम इसकी value find करें B1 की तो देखते हैं क्या आएगी तो रहन कर आकर देखते हैं तो the value क्या आई, value आई 1 तो यह true है, true मैं आपको इस बात बता रहा हूँ कि जितने भी हमारे if, else, for, loop यह सब true-false के उसमें काम करते हैं, 0-1 की case में काम करते हैं जैसे if, 45 is greater than 23, तो इसका मतलब क्या है यह true है, true है यह आई 1 है, तो यह loop चलेगा तो हर चीज़ इसमें 0-1 की form में work करती है, अगर मैं यहां करदू, बूल, b2, तो लोग यहीं कर देता है, पर 2, false, ठीक है, अब देखते है, b2 की value क्या आती है, compile and run, f11 shortcut किया, इसलिए मैंने, यहां से, f11 से ही compile and run कर दिया, तो जीरो और 1, क्योंकि 0 तो पहले वाली किती, और 1 किसकी है, 1 तो पहले वाली किती, चुकर की true था, तो false क्या है, zero, तो आपको पता है, अगर false है तो zero है, true है तो one है, अगर आप इसकी जगा और कुछ भी इसकतम काड़ दीता, अगर आप इसके 10 भी करते हो ना कुछ भी value कर दो अब देखने हैं क्या output आता है जब उसके बात बात करेंगे इसके अस्तितम में कुछ नपूस्त वैली तो अगर यहां पर में जीरो कर देता हूं तब यह फालस हो जाएगा इसलिए कुछ तो बैल्लू है इसलिए उसमें वन दिखाया वरना जीरो दिखा रहा है फिरमालें मैंने टू भी कर दिया तब भी यह वन दिखा क्योंकि इसकी वेल्य कुछ है कुछ में खुछ तो है इसमें अब कंपारेंट रॉन करता हूं तो बनाया ठीकिन एक ट्रू है हम इसकी कुछ नक बीवन कुछ नकुछ तो है जीरो तो नहीं है इसलिए वन है तो यह होता है अपना बूल डेटर टाइप का केज अगर जैसे इसमें कुछ इसमें मिल्टिप्लाइब करता हूं जैसे की फॉल्स प्लस में एक्स इन्टू टू अब देखते हैं सब क्या अंसर आता है कोई एरर को नहीं आती है इसे कंपाइल इंट्रम इसमें है तो यह ट्रू है अगर मैं मैं मुल्टिप्लाइब कर देता हूं यह ट्रू और कर देता हूं नहीं प्लस इसको अब देखने क्या कोई एरर आती है अब क्या आया वाया वन यहां पर क्या होगा इफ फॉल्स इंटु एफ पहले यह चलेगा फॉल्स इंटु एक्स क्या होगा जीरो जीरो प्लस टू इक्वल टू यानि एक एग्जित कर रहा है इसलिए वन आया अगर मैं इसको भी हटा देता हूं अब कंपाइलेंट रंग करता हूं तमपाइलेंस निहाँ हो रही है आप देखो क्या है जी रो क्यों है कि फोल्स के फोल्स जी रो एंड इन्टू right यह क्या हुए जीरो तो यह पोल्स है इतलिए वैल्यूश में क्या दिखाई कि इसमें वैल्यूश दिखाई जीरो ठीक है तो यह हमारे निया बूल्ड डेटा टाइप है C++ में अगर आपको इडियो अच्छा लगए उसको लाइक करें शेयर करें अगर इसके लाब फिर भी तुम्हें कुछ क्वेर है तो आप कमेंट कर सकते हैं मैं जरूर उसका जवाब दूगा और सस्क्राइब करें ताकि आपको और नोटिफ करता रहूं थैंक यू